सब्सक्राइब किजिए ग्लोरेस्टीम चैनल को और पेल आइकन दबाईए लेटेस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए कहीं से भी बस पैसा आजाए मुझे और कुछ नहीं चाहिए कहीं से मुझे कोई नौकरी दे और पैसा आजाए सारी प्रॉब्लम्स ठीक हो जए तो STD PCO की शॉप भी बंद हो गई उसके बाद मैं कहीं जगें इंटर्वी उसके ले गया हर जगें फेल होता चला गया कुछ सम मैं सच बता हूँ तीन गंटे का सेमिनार था मुझे कुछ समाज नहीं आया सब कुछ मेरे उपर से निकल गया और मुझे एग्जाक्ट याद है आज भी कि मैं कहा बैठा था आगे से एक अडिटोरियम था और मैं यहां से तीसरी सीट पर बैठा हुआ था मैं देख रह था और इस जगे पे एक 21 साल के लड़का खड़ा हुआ था जब तक वो बोलता रहा बोलता रहा मेरे दिमांग में कुछ नहीं कुछ सा सब उपर से निखल गया लेकिन एंड में उसने बात बोली करता मेरी एज 21 साल है और मैं महीने का धाई लाख रुपए कमा रहा हूँ उसम दिमांग में रहा था मैंने का यह तो सच में कमा रहा है धाई लाख रुपए महीने का मेरे तोथे उड़ गए दिमांग फट गया बेरा मैंने यह देखा था जिंदगी में कि यह दस पंदरा हजार पर के लेवल बे पॉशने में भी सालो लग जाते हैं और यह दूसी है जो देखने में बिल्कुल मेरे जैसा है तो मैं क्यों नहीं कर सकता मैं कोई दूसरे प्लैनेट से आया हूं मैं क्यों कर सकता है अगर इसके लिए आसान है तो मेरे लिए भी आसान है मैं भी कर सकता हूं कर सकता हूं और जैसे यह दो वर्ड आये मेरी लाइफ में जैसे अ कुछ नहीं हो सकता, हमारा तो टाइम ही खराब चल रहा है, पता नहीं क्या होगा, मैं बोलने लग गया, अरे अब आप देखो मैं क्या गरता हूँ, अरे दो दो लाग के चेक तो आप अशे लिया हूँगा, कंपनिया खड़ी कर दूँगा, अभी आप देखते जाओ, आपक हो, थोड़ा सा तो पागल होना पड़ेगा, वही हुआ, मैं पागल हो गया, अजीब जीब बाते करने लग गया, अंदर से मुझे लगने लग गया, बहुत असान है, लैंड फर्टाइल हो गई, एक स्टेप कंप्लीट, दूसरा स्टेप, डिस्कवर करना था क्या करना है, अब दो आवाज थी, बाहर की आवाज, अंदर की आवाज, मैं उस आजमी को, जिसको मैंने स्टेज पे देखा था, उसको देख करके मैं सोच रहा था कि मुझे ऐसा बनना है, वो ये कर रहा है, तो मैं भी यह करूँगा और मैं डाइलाग रुपए कमाऊगा, मेरा इंटर फैल हो गया, बुरे तरीके से, दो वज़े थी उस फेलियर की, एक ये कि मेरे अंदर की आवाज नहीं थी, दूसरी ये कि मैं शेरिंग नहीं समझ पाया था, मैं वाँ लोगों को उनके फाइदे के लिए नहीं लेके जा रहा था, अपने फाइदे के लिए लेके जा रहा बुरी है, अच्छी कैसे हुई, उस टाइम के साफ से तो बुरी किसमत है ना, लेकिन ये ही बेवकुफी है, क्योंकि बुरा तो कुछ है नहीं इस दुनिया में, क्योंकि जो होता है, अच्छे के लिए होता है, सक्सेस कमस फॉम एक्स्पीरियंस, अगर वो आपके पास आ स और वो चीज में समझ आ गई, जब उस कंपनी में गया, उसका फाइदा ये हुआ, फाइनेशली में फेल हो गया, लेकिन फाइदा ये हुआ, बहुत अच्छे अच्छी बाते सुनने को मिली, ये सारी बाते समझ आने लग गई, जो मुझे नहीं समझ आती थी, कुछ अलग झाल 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 झाल